बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही इंफॉर्मेटिव है, ख़ास तौर पे ख़वातीन के लिए। ख़वातीन और वो कैसे है, हमारी जितनी भी ख़वातीन हैं पाकिस्तानी जो यूरोपियन ममालिक में आ गई हैं, यहाँ पे आके अपने हस्बैंड के साथ, अपने फैमिली के साथ सेट हैं, उनमें से जो मेजॉरिटी है, ख़ास तौर पे स्पेन और इटली की ख़वातीन, वो काम नहीं करती, वो जॉब पे नहीं जाती, लेकिन उसके बावजूद वो कोई पैसे कमाना चाहती हैं, वो अर्निंग करना चाहती हैं, वो अपनी फैमिली का जो है, अपने हस्बैंड का हाथ बटाना चाहती हैं। और ख़ास तौर पे ये जो हालात रहे हैं पिछले एक दो महीने से, तो उनमें बहुत से लोगों ने क्राइसिस देखे हैं, बहुत से लोगों की जो इनकम है वो ना होने के बराबर थी। अखराजात तो वैसे के वैसे ही रहते हैं, माशाल्लाह से जिनके बच्चे होते हैं उनके अखराजात और भी ज़्यादा होते हैं। तो ख़वातीन इस मौके पे सोचती हैं कि काश मैं भी कुछ कमा सकती, काश मैं भी अपनी फैमिली का कुछ हाथ बटा सकती। और मेजॉरिटी जो हमारी आजकल नई लड़कियां आ रही हैं वो पाकिस्तान से, वो पढ़ी लिखी हैं, वो एजुकेटेड हैं। पाकिस्तान में उनके पास ज़्यादातर के पास मास्टर्स डिग्रीज़ हैं, लेकिन यहाँ आकर वो घरों में एज़ अ हाउस वाइफ और सिर्फ घर के काम कर रही हैं, तो जिसकी वजह से वो फील्ड में नहीं जा सकती, वो जॉब नहीं कर सकती। तो जो हमारी जो पाकिस्तानी ख़वातीन हैं उनका जो जॉब ना करना है, उसकी मेरी नज़र में तीन बेसिक जो है वो उसमें बैरियर्स हैं। तीन जो बातें हैं वो उनके ए, काम ना करने की वजह है। सबसे बड़ी वजह तो उनकी फैमिली है कि ज़ाहिर है अगर बच्चे हैं, छोटे हैं, तो एक औरत घर से बाहर जाकर काम नहीं कर सकती, वो इतनी उसकी टाइमिंग नहीं हो सकती सेट के वो काम भी करे, वो घर आके घर के काम भी करे, अपने बच्चों को देखे, तो जिसकी वजह से। और फिर ज़ाहिर है अगर एक औरत घर से बाहर जॉब पे जाएगी, काम पे जाएगी, उसके बच्चे डेफिनेटली इफ़ेक्ट होंगे, उसके घर की रूटीन, उसके अपने फैमिली मैटर्स सारे इफ़ेक्ट होंगे। तो उस वजह से हमारी बहुत सी ख़वातीन काम पे नहीं जाती, जॉब नहीं करती। दूसरी बड़ी बात इन कंट्रीज़ में आके हमारे सामने आती है यहाँ की language. हमें language नहीं आती होती मेजॉरिटी को, और अगर थोड़ी बहुत आती भी है तो हम समझते हैं कि हम एक जॉब को लेके कैरी नहीं कर सकते, अच्छी जॉब को, क्योंकि जहाँ भी आप जाएंगी आपको आ, किसी ऑफिस वर्क के अगर आपका, या आपको कंप्यूटर पे काम करना है या आपको किसी भी किस्म का काम करना है तो आपको language आना ज़रूरी है। जब नहीं आती तो हम लोग नहीं जॉब कर सकते, तो फिर हम सोचते हैं कि चलो रहने देते हैं। तीसरी बड़ी सोच जो कि ख़ास तौर पे दूसरे कंट्रीज़ का मुझे ऐसा इतना अंदाज़ा नहीं है, लेकिन Spain के लोगों का मैंने बहुत सा देखा है कि हमारी जो सोच है, हमारे जो मर्द हज़रात हैं वो पसंद नहीं करते कि हमारी औरतें जॉब्स करें। और ये मेरे ख़्याल में किसी हद तक बात ठीक भी है, क्योंकि जैसे यहाँ पे मैंने बेनीदोर में देखा है ज़्यादा जो काम है वो होटल्स के हैं, रेस्टोरेंट्स के हैं। जो ख़वातीन इतनी एजुकेटेड नहीं हैं वो ज़ाहिर है उनको ऑफिस वाली या कोई इस तरह की जॉब तो मिलेगी नहीं, चाहे उनको ज़ुबान आती है लेकिन उनकी एजुकेशन नहीं है, उनका एक्सपीरियंस नहीं है, तो उनको जॉब्स मिलेंगी काउंटर पे किसी मार्केट के या किसी शॉप के या फिर कहीं पे किसी होटल में किस या सफाई का काम या किसी रेस्टोरेंट्स में। तो ये सारे काम हैं जो हम लोग पसंद नहीं करते कि हमारी घरों की ख़वातीन पब्लिक प्लेसेस पे जाके ये वाले काम करें। तो ये बात बिल्कुल ठीक भी है, हमें करने चाहिए भी नहीं। जिस तरह का माहौल है या जिस तरह की चीज़ें हमें बाहर फील्ड में जाके फ़ेस करनी पड़ती हैं, तो मैं ख़ुद इस हक़ में नहीं हूँ कि हम ये वाले काम करें। ये तीन बड़ी वजह हैं जो हमारे पैसे ना कमाने में और हमारे जो नौकरी या जॉब ना करने के आ, सामने आड़े आती हैं। लेकिन मैं ये सोचती हूँ कि अगर हम ये सारे काम नहीं कर सकते तो हम घर में बैठ के कोई काम कर सकते हैं जो बाइज़्ज़त भी हो, जो हमारे लिए बेस्ट सोर्स ऑफ इनकम हो, हमारे अखराजात भी उससे पूरे हो जाएं, हम अपने हस्बैंड का हाथ भी बटा लें, और सबसे बड़ी वजह कि हमारे लिए जो हमारा घर का जो थोड़ा सा वक्त बच जाता है, जो कि हम हमें नहीं समझ आती हम उसमें क्या करें, बजाय इसके कि हम टीवी और मोबाइल पे वो यूज़ करें, हमारे वो फालतू वक्त के लिए हमें कोई ना कोई मशगला भी मिल जाता है। तो जो घर में बैठने वाले काम हैं उनसे हम पैसे भी कमा सकते हैं, वो हमारे एज ए हॉबी भी हम उनको ले सकते हैं। और वो काम क्या हैं, वो आ, कुछ ऐसे काम हैं वो मैं आपको आ, सबसे पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि जब हम जब भी कोई ऐसा काम जो हम घर में बैठ के शुरू करते हैं उसके लिए क्या क्या चीज़ें हैं जो ज़रूरी हैं। ऐसे बहुत से काम हैं, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो हम घर में बैठ के कर सकती हैं, जिनसे ना सिर्फ हम पैसे कमा सकते हैं बल्कि हम उनको एज अ हॉबी ले सकते हैं, हम उनको अपने जो फ़ारिग वक्त है उनमें हमारे लिए एक बेस्ट एक्टिविटी होगी। हम छोटे छोटे कारोबार शुरू कर सकते हैं और कुछ ऐसे कारोबार हैं जिनके लिए हमें ख़ास इन्वेस्टमेंट की भी ज़रूरत नहीं होती। हम थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट से कोई भी काम शुरू कर सकते हैं। वो सारे काम क्या हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। अभी पहले उससे पहले मैं आप थोड़ा सा ये डिस्कस कर लें कि कोई भी काम, कोई भी शुरू काम करने से पहले हमने प्री प्लानिंग कैसे करनी है, कारोबार शुरू से पहले के क्या स्टेप्स हैं जो हमने करने हैं। करना क्या है, कोई भी कारोबार चलाने के लिए चार चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत ज़रूरी हैं। सबसे पहले आ जाती है एडवर्टाइज़मेंट, आपके काम की तशहीर, यानी कि आप कोई काम कर रही हैं, आप कोई चीज़, कोई कोई भी किसी किस्म का जो आपका आ, काम है या कोई भी आपका सोर्स ऑफ इनकम है, उसकी तशहीर हो, लोगों को पता हो कि आप ये काम कर रही हैं, लोगों के नॉलेज में हो। दूसरी बड़ी बात, दूसरी चीज़ आ जाती है हमारे कॉन्टैक्ट्स। आप जिस सोसाइटी में, जिस जगह पे जा रही हैं, काम कर रही हैं, अपना बिज़नेस चला रही हैं, आपके वहाँ पे कॉन्टैक्ट्स होने चाहिए। आप कुछ ज़्यादा नहीं लेकिन कुछ लोग आपको जानते हों, आपके लोगों के साथ ताल्लुकात हों, ताकि पहले थोड़े लोग आपको जानें, फिर उसके बाद जैसे जैसे आपका काम बढ़ेगा ज़्यादा लोग आपको जानने लग जाएंगे। तीसरी बड़ी बात है आपकी काम की क्वालिटी। आप जो भी काम कर रही हैं, आप जो भी बिज़नेस कर रही हैं, आप उसकी क्वालिटी को पहले नंबर पे रखें। अगर आप लो क्वालिटी दे रही हैं काम, आप लो क्वालिटी प्रोडक्ट्स बना रही हैं, लो क्वालिटी चीज़ें दे रही हैं, तो आपका काम, आपका बिज़नेस कभी भी नहीं चलेगा। पहली दफ़ा कस्टमर धोखा खा जाएगा, वो आपकी चीज़ ले लेगा, लेकिन नेक्स्ट वो आप पे कभी एतबार नहीं करेगा। सबसे पहले मद्देनज़र रखना है कि आपकी जो टारगेट ऑडियंस है, आपके जो कस्टमर्स हैं, जिन जिस सोसाइटी में, जिस हलके में आप अपनी चीज़ें बेच रही हैं, आप इंट्रोड्यूस करवा रही अपनी चीज़ें या अपनी सर्विसेज बेच रही हैं, वो उनकी परचेजिंग पावर कितनी है, उनके पास कितना पैसा है, उनकी सैलरी कितनी है, वो कितनी कितनी रेंज में शॉपिंग कर सकते हैं, वो कितनी की रेंज में चीज़ें ख़रीद सकते हैं। आपने ये चीज़ ज़रूर मद्देनज़र रखनी है ताकि आप अपना काम उस लिहाज से सेट करें, चीज़ों की कीमतें उस लिहाज से सेट करें जितनी आपके जो ऑडियंस है उनकी चीज़ें ख़रीदने की पावर है। आगे बात समझ तो आ जाते हैं कि सबसे पहले आ जाते हैं एडवर्टाइज़मेंट। मैंने जैसे कि बताया कि एडवर्टाइज़मेंट आपका कोई भी काम शुरू करने में सबसे ज़रूरी है। तो एडवर्टाइज़मेंट आपने कैसे करनी है? एडवर्टाइज़मेंट आपने करनी ये है, सबसे पहले आपने बनाना है अपना, आजकल एडवर्टाइज़मेंट करना अपने काम की, इंटरनेट का सिस्टम ये बहुत आम हुआ है, तो एडवर्टाइज़मेंट भी बहुत ज़्यादा आम हो गई है। आपने करना क्या है, अपने जो काम है उसका फेसबुक अकाउंट बनाना है, इंस्टाग्राम अकाउंट बनाना है और एक यूट्यूब चैनल बनाना है।
जब ये आप तीनों चीज़ें बना लेंगी जो आपके आपकी मोबाइल पे सहूलत मौजूद है, आपकी बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट ये तीनों चीज़ें बन जाएंगी। और कोशिश ये करनी है कि ये फेसबुक, इंस्टा या जितने भी अकाउंट्स हैं वो आपने उसी लैंग्वेज में बनाने हैं जिस जगह पे आप रह रहे हैं। स्पेन में रह रहे हैं तो आपने स्पानियोल में बनाना है अपना फेसबुक अकाउंट, इंस्टाग्राम और यूट्यूब का अकाउंट, ताकि जो आपके ना सिर्फ आपकी पाकिस्तानी कम्युनिटी बल्कि यहाँ की जो लोकल कम्युनिटी है वो भी अट्रैक्ट हो आपके काम से। ठीक, अब ये तीनों चीज़ें आपने कर ली हैं। आपने जो भी चीज़ बनानी है, जो भी काम आपने शुरू करना है, वो आपने अपने सोशल मीडिया पे, अपने सोशल अकाउंट्स पे उसकी एडवर्टाइज़मेंट करनी है। एडवर्टाइज़मेंट कैसे करनी है? अपने काम की वीडियोस, अपने काम की तस्वीर आपने अपलोड करती रहनी है ताकि लोग वहाँ से देखें और आपके अकाउंट्स पे आपका मोबाइल नंबर, आपका ए, कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर, घर का नंबर और वो अवेलेबल हो, ताकि अगर किसी को उनमें से कोई चीज़ पसंद आती है और वो लेना चाहता है तो वो आपसे कांटेक्ट कर ले। तो उसके बाद जैसे भी आप डिलीवरी उसके घर करेंगी या आप उसको वो आपकी किसी प्लेस से आके ख़रीदेगा, आपके स्टोर से या आपके घर से, तो ये आप खुद डिसाइड करेंगी। तो एडवर्टाइज़मेंट करनी है अपने कॉन्टैक्ट्स, जो आपके दूसरे नंबर पे आता है कॉन्टैक्ट्स, आपने अपने कॉन्टैक्ट्स को बताना है, अपनी फ्रेंड्स को, अपने मिलने जुलने वालियों को, अपने जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनको, जहाँ जहाँ पे वो काम करते हैं या जो जिधर जिधर उनका आना जाना है, लोगों के नॉलेज में लाना है। अपना जो व्हाट्सएप आपके कॉन्टैक्ट्स हैं, अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगानी है चीज़ें, अपनी एडवर्टाइजमेंट व्हाट्सएप स्टेटस पे करनी है ताकि लोगों को पता चले। क्वालिटी आपने, मैंने बता दिया है कि उस पर कंप्रोमाइज़ नहीं करना, परचेजिंग पावर आपने लोगों की। तो फिर आपने सोचना है काम शुरू कैसे करना है। और सबसे ज़रूरी बात, कोई भी काम, कोई भी कारोबार शुरू से करने से पहले जो आपने एक चीज़ आपके अंदर होना बहुत ज़रूरी है, वो है सब्र, पेशेंस। क्योंकि कोई भी कारोबार, कोई भी ऐसी चीज़ वो कभी भी फ़ौरन से नहीं चल पड़ती, वो फ़ौरन से आपको प्रॉफिट और मुनाफा देने नहीं लग जाती। आपको इसके लिए महीनों और कभी कभी तो सालों में इंतज़ार करना पड़ता है। लेकिन जब ये कुछ लोग आपको जानने लग जाते हैं, वो आप पे एतबार करने लग जाते हैं, तो फिर आपका जो बिज़नेस है, आपका कारोबार है, उसको फैलने से कोई भी नहीं रोक सकता। जो लोग आप पे एतबार करेंगे आपकी प्रोडक्ट्स पे, वो फिर नेक्स्ट लोगों को बताएंगे, वो और लोगों को बताएंगे, तो इस तरह आपका। लेकिन स्टार्ट में कोई भी काम आसान नहीं होगा। स्टार्ट में आपने सब्र से काम लेना है, तो इंशाल्लाह आपका बिज़नेस बहुत तरक्की करेगा।
आज अब आ जाते हैं इस चीज़ की तरफ कि आप जो घरों में बैठी हुई ख़वातीन हैं, चाहे तो वो बहुत एजुकेटेड हैं, चाहे वो कम एजुकेटेड हैं, वो कम पढ़ी लिखी हैं, उनकी तालीम मैट्रिक है या अंडर मैट्रिक है, तो उन वो क्या क्या ऐसे काम हैं या क्या क्या ऐसे कारोबार हैं और क्या क्या ऐसे शोबे हैं जो वो कर सकती हैं। सबसे पहले आ, मैं आपको हर चीज़ डिटेल में बताऊंगी, आप वीडियो को पूरी देखेंगे तो आपको इंशाल्लाह मुझे ऐसे लगता है आपकी सोच में, आपकी फ्यूचर प्लानिंग में कोई ना कोई तब्दीली ज़रूर आएगी। आ, मैंने ये वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा रिसर्च की है और बहुत ज़्यादा जो नॉलेज गेन करने के बाद मैंने पांच ऐसी चीज़ें निकाली हैं जो कि ख़वातीन घर में बैठ के जिनसे पैसे कमा सकती हैं। और वो पांच चीज़ें क्या हैं? सबसे नंबर पे पहले नंबर पे आ जाती है कुकिंग, दूसरे नंबर पे आ जाती है स्टिचिंग, तीसरे नंबर पे आ जाता है ऑनलाइन सेल, ऑनलाइन कपड़े बेचने का काम, चौथे नंबर पे आ जाता है arts and crafts. Arts and crafts यानी कि किसी भी किस्म का हुनर आप में है तो उसको कैसे आपने यूटिलाइज़ करना है। और पांचवें नंबर पे आ जाता है आपके ब्यूटी पार्लर का काम। ये पांच शोबे ऐसे हैं जिनमें आप आराम से अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकले बग़ैर पैसा कमा सकते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं कुकिंग की तरफ। कुकिंग में कुकिंग है या बेकिंग है। कुकिंग में आपने करना क्या है, जो हमारी यूरोप की ख़वातीन हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो डेरों पे रहते हैं। डेरा एक हमारी टर्म है जो हम यूज़ करते हैं उस घर के लिए जहाँ पे सिर्फ जो लड़के हैं उन्होंने अपार्टमेंट शेयर किया होता है, तो वो मिलजुल के अपना जो ख़र्चा उस घर का चला रहे होते हैं। ऐसे बहुत से लोग जिनकी फैमिलीज़ यहाँ पे नहीं हैं, वो पाकिस्तान में हैं या वो अकेले रहते हैं लड़कों को, और उन्होंने जॉब भी करनी होती है और लेकिन वो आ, खाना बनाना उनको बड़ा मुश्किल लगता है। वो जॉब से आके ख़ुद खाना बनाना और फिर खाना उसको काफ़ी मुश्किल समझते हुए आ, कभी अवॉइड कर देते हैं, या वो फिर बाज़ारों का, रेस्टोरेंट्स का खाना खाते हैं जो कि ज़ाहिर है सेहत के लिए नाकिस है रोज़ाना खाना। तो वो कोशिश करते हैं कि क्या हमें घर का अच्छा साफ़ सुथरा पका पकाया खाना मिल जाए। और जो हमारा हमारी ख़वातीन कुकिंग में अच्छी हैं या कुकिंग में नॉर्मल हैं, तो वो ये कर सकती हैं कि वो इस तरह जो सिंगल हज़रात हैं उनसे कांटेक्ट करवा के किसी के भी ज़रिए, अपने हस्बैंड के ज़रिए, अपने भाई के, किसी भी मेल फैमिली मेम्बर्स के ज़रिए, तो हफ्तावार उनके लिए घर का खाना आप कह लें डेली के हिसाब से लगवा सकती हैं कि रोज़ का मैं हफ्तावार मेन्यू सेट हो जाए, जो भी दाल सब्ज़ी गोश्त चावल आप रोज़ का बनाएंगी, आप एक फ़र्द का खाना निकाल देंगी, तो उस फ़र्द को महीने बाद या हफ्ते बाद आप अपने चार्जेस, अपना मुनाफा, अपनी मेहनत के पैसे लेके तो उसको बिल पकड़ा देंगे, तो अगला बंदा भी खुश हो, घर का साफ़ सुथरा खाना खाने को मिल जाएगा और अपना ख़ुद पकाने के तरद्दुद से बच जाएगा और आपकी इनकम का ज़रिया भी बन जाएगा। पहले ये आप थोड़े लोगों से स्टार्ट करेंगी, बाद में आहिस्ता आहिस्ता आप ज़्यादा लोगों के साथ भी कर सकती हैं। पहले आप सिर्फ दो अफराद को खाना मुहैया करें, फिर चार को, पाँच को, फिर जितनी जितनी आपके पास टाइम है या आपके रेंज है वह आप उस हिसाब से ही अपना काम, अपना कारोबार फैला सकती हैं। एक बात, अब कुकिंग आप दूसरी तरह कैसे कर सकती हैं, आप कैटरिंग कर सकती हैं। आप आ, लोगों को ये बताएं, आ, अगर किसी के घर फंक्शन है, किसी के घर सालगिरह का फंक्शन है, किसी के घर मिलाद है, किसी के घर किसी भी किस्म की गैदरिंग है, पार्टी है, किसी के घर शादी ब्याह है, तो आप अपनी सर्विसेज वहाँ पे पेश करें कि अगर वो लोग शादी पे कुछ खान अपने फंक्शन पे, अपनी तकरीब पे खाना बनवाना चाहते हैं तो वो आपसे बनवाएं। आप उनको अगर पार्टी है, आप उनको कबाब, समोसे, रोल्स, जैसे कि रमज़ान में अफ्तारी वगैरह काफ़ी करते हैं तो लोग खाना बाहर से मंगवाते हैं, तो आप ये घर में स्टार्ट कर सकती हैं कि ये आप अपना जो घर का पका हुआ खाना, कबाब, रोल, समोसे, स्नैक्स वगैरह या चावल या जो भी चीज़ आपकी अच्छी आप बना सकती हैं वो आप बना के तो पार्टीज़ वगैरह पे डिलीवर कर सकती हैं। ये एक काफ़ी आप कह लें अच्छा काम है जिससे आप अच्छी इनकम कर सकती हैं। अगर आपकी क्वालिटी, आपका टेस्ट अच्छा होगा तो जितने लोग फंक्शन पे आए होंगे वो खाना खाएंगे, वो घर वालों से होश से पूछेंगे कि खाना कहाँ से बनवाया है, तो वो बताएंगे जी फ़लाँ बंदे से बनवाया है। तो इस तरह आपका बिज़नेस ज़्यादा ग्रो करेगा। तीसरे नंबर पे आ सकते हैं आप, अगर आप बेकिंग में अच्छी हैं, आप केक्स बनाएं, कप केक्स बना सकती हैं, आप सालगिरह पे डिफरेंट ओकेजन्स के केक बना सकती हैं, आप उन केक्स को आ, सेल करेंगी तो ज़ाहिर है आपकी अच्छी इनकम हो जाएगी। चौथे नंबर पे आ जाते हैं आपके स्टॉल्स। अगर आ, आप किसी दुकान पे, किसी आ, पाकिस्तानी स्टोर पे या किसी रेस्टोरेंट के बाहर या जो आ, हमारे जो मार्चाज लगते हैं वहाँ पे जो खाने वाली चीज़ें होती हैं उन स्टॉल्स पे अपना कोई फूड आइटम, फॉर एग्ज़ाम्पल आप समोसे बनाती हैं, आप किसी स्टॉल पे रखवा देती हैं कि अगर आप मेरे ये समोसे सेल करवा दें या मेरे समोसे बिकवा दें, अगर आप उसको सौ समोसा बना के देती हैं तो आप फ़ी समोसा आप दो यूरो का लगाती हैं, तो उसमें आप पचास सेंट उसको देंगी जिसके स्टॉल पे आपने रखा हुआ है, बाकी जो आपका डेढ़ यूरो है वो समोसे की कीमत आपकी पॉकेट में जाएगा। ये आपने सिर्फ घर बैठ के बनाने हैं, बाकी आपको बेचने का, सेल करने का आपको कोई तरद्दुद नहीं है।
और इसके अलावा आप अचार और मुरब्बे डाल सकती हैं, उनको अच्छे जार्स में, पैकेज में उनकी अच्छी पैकिंग करके आप अपने ऑनलाइन अपने सोशल अकाउंट्स पे लगाएंगी, आप उनको सेल कर सकती हैं। क्योंकि यहाँ पे घर के बने हुए अचार और मुरब्बे काफ़ी लोग पसंद भी करते हैं। और फिर वही बात के साफ़ सुथरी घर की बनी हुई चीज़ें जिसको मिले, तो मेरा ख्याल है ये बहुत अच्छे बिज़नेस हैं जो कि कुकिंग के शोबे में आप घर बैठे बिठाए आराम से कर सकती हैं। अब आते हैं स्टिचिंग की तरफ, सिलाई कढ़ाई की तरफ। सिलाई कढ़ाई, एक तो आप कपड़े सी सकती हैं घर बैठ के अपनी पाकिस्तानी लेडीज़ के, उनके शलवार कमीज़ें, जो भी हमारे पाकिस्तानी ट्रेडिशनल कपड़े हैं वो आप सिलाई कर सकती हैं। ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है स्टिचिंग का। इसके अलावा अगर आप अपने जो स्टिचिंग की स्किल्स हैं, अगर आपका ये जो स्किट सिलाई कढ़ाई का टैलेंट है इसको ज़्यादा वास्ट करना चाहती हैं, इसको इससे ज़्यादा पैसे कमाना चाहती हैं, तो आपने करना क्या है, फॉर एग्ज़ाम्पल हम अक्सर दुकानों पे जाती हैं, हम बच्चियों की फ़्रॉक्स देखती हैं जो कि बिल्कुल सिंपल सिलाई हुई होती हैं, सिंपल सा कपड़ा होता है, सिंपल सिलाई होती है और उसकी कीमत बहुत ज़्यादा लगाई होती है। तो आप जो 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 मेरी बहनें सिलाई का काम, कढ़ाई का काम जानती हैं, वो अक्सर ये देख के ये सोचती हैं कि इस तरह की तो मैं भी बना सकती हूँ, ये इतनी महंगी लगाई हुई है, ये देखें इससे अच्छी तो मैं ख़ुद बना लेती हूँ। तो अगर आप इससे अच्छी बना लेती हैं तो फिर आप बनाएं, आप क्यों नहीं बना रही? आप यहाँ पे आप मार्शे पे चले जाएं, वहाँ पे आपको खुला कपड़ा मिल जाएगा, कुछ दुकानें भी हैं खुला कपड़ा, वहाँ से आप पीसेस उठाएं तो आप उनका घर लाएं, वहीं से आप चाइनीज़ की दुकानों से या मार्शे से ही आप लेसें ले आएँ, तो आप उसकी बहुत अच्छी बच्चियों की फ़्रॉक्स सिलाई करें, उनको अपने सोशल अकाउंट्स पर डिस्प्ले करें, उनके साथ प्राइस लगाएं। तो अगर गर्म जैसे गर्मियों में लॉन की फ़्राकें, जैसे सर्दियों में आप लगा सकती हैं फैंसी नेट वगैरह की फ़्रॉकें जो फंक्शंस पे बच्चियाँ पहनती हैं, जब वो बना के आप डिस्प्ले करेंगी तो मुझे उम्मीद है कि लोग आपका काम अगर अच्छा सफाई से किया हुआ है तो पसंद करेंगे, तो आपसे वो ख़रीदेंगे।
इसके अलावा आप कुशन्स सिलाई कर सकती हैं, कुशन्स के ऊपर कढ़ाई कर सकती हैं अगर आपको कढ़ाई का शौक़ है। अगर आप एप्लिक वर्क कर सकती हैं तो वो कुशन्स पे बहुत प्यारा लगता है। आप सोफ़ा कवर्स सिलाई कर सकती हैं, जैसे कि सोफ़ा कवर्स का आजकल बहुत ट्रेंड है कि आप अपने सोफ़ा का कलर्स, कपड़ा, डिज़ाइन अपनी मर्ज़ी का चेंज सिलाई करवा सकते हैं, चेंज करवा सकते हैं, तो लोग बड़ा पसंद करते हैं। एक तो सोफ़ा गंदा भी नहीं होता और उसके अलावा आप अपने कमरे की, अपने लाउंज की मैचिंग के हिसाब से, उसके इंटीरियर्स के हिसाब से सोफ़े का कवर चेंज कर सकते हैं। तो आप अगर सिलाई में अच्छी हैं तो आप सोफ़ा कवर सी सकती हैं, आप पर्दे सी सकती हैं डिफरेंट डिज़ाइनिंग्स के। और डिज़ाइनिंग के लिए इंटरनेट भरा पड़ा है, आप इंटरनेट से कोई भी डिज़ाइंस कॉपी करें आप तो आप आराम से सिलाई करें और फिर अपनी पाकिस्तानी बहनों को इंटरनेट पे लगाएंगी तो यकीनन जो भी देखेगा, चाहे वो स्पानियोल लोग हैं चाहे वो आपके पाकिस्तानी लोग हैं, अगर आपका काम अच्छा है तो आपसे ज़रूर ख़रीदेंगे। और इसके अलावा स्टिचिंग में आप ये कर सकती हैं, आप जितनी भी जितने भी बुटीक्स हैं कपड़ों के, या हमने देखा होगा अक्सर बाज़ारों में किसी स्पेनिश औरत ने, किसी ने अपनी दुकान होती है तो उसमें थोड़े से कपड़े लटकाए होते हैं और उनका एक ही डिज़ाइन, उनमें आपको एक ही पीस मिलेगा क्योंकि वो बुटीक्स होते हैं, उनमें जो डिज़ाइनर है उसने एक ही पीस तैयार किया होता है आपको। आप अपने आप उनके पास जाएं, उनको बताएं कि ये मैं सिलाई कर सकती हूँ, उनसे सैम्पल्स लें कि वो आपसे कैसे कपड़े सिलवाना चाहती हैं या उनको उनकी क्या डिमांड है, वो किस तरह के कपड़े जो हैं वो उनको चाहिए, तो वो आप उनको सी के वहाँ दुकानों पर डिलीवर कर सकती हैं। अब तीसरे नंबर पे आ जाता है आपकी ऑनलाइन शॉप्स। आपने ऑनलाइन शॉप कैसे बनानी है? सोशल अकाउंट्स आपने पहले ही बना लिए हैं तो समझिए आपकी ऑनलाइन शॉप बन चुकी है। अब आपने उसमें सिर्फ सामान डालना है। सामान आपने कैसे डालना है? अगर तो आपका पाकिस्तान चक्कर लगता है अपना, या अगर आपका कोई रिश्तेदार, कोई अजीज़ आने वाला है पाकिस्तान से यहाँ स्पेन में, या आपकी वहाँ पे कोई बहन, कोई कज़न, कोई आंटी, कोई फुफ्फो वहाँ पे शॉपिंग जो बहुत अच्छी करती हैं, बहुत अच्छी उनकी चॉइस है, तो आप उनको थोड़े से पैसे भेज सकती हैं कि जब सीज़न आउट होता है तो वहाँ पे सेल्स लगती हैं सारी ब्रांड्स पे। अगर आप वहाँ पे सेल्स के जितने भी आइटम हैं, जितने भी आप आइटम आप इन्वेस्ट करती हैं, जितना पैसा, उतने की आप सेल्स के कपड़े यहाँ मंगवा लेती हैं। वहाँ पे टैग्स के ऊपर कीमत पूरी लिखी हुई है, लेकिन वो आपने सेल में परचेज़ किए हैं। यहाँ आके वो कपड़े आपने फुल कीमत पे सेल करने हैं।
इसके अलावा पाकिस्तान से यहाँ के अपने डिलीवरी चार्जेस भी अंदर ऐड करने हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ से अगर जैसे बेनीदोर में किसी कोई ऑनलाइन बिज़नेस शुरू करता है उस तो उसने बार्सिलोना कपड़े डिलीवर करने हैं, मैड्रिड करने हैं, तो वो वाले डिलीवरी चार्जेस भी आपने अंदर डालने हैं। तो ये सारा एस्टीमेट लगा के तो आप सूट की प्राइस जो है वो बना सकती हैं कि अगर आपको वहाँ पे एक सूट फोर्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ दो हज़ार का मिल रहा है तो उसकी फ़ुल जो प्राइस है वो उस सूट की फ़ुल प्राइस पैंतीस सौ है। तो आपने यहाँ के वो पैंतीस सौ का हिसाब लगा के उसके अंदर अपना जो और भी प्रॉफिट मार्जिन अगर डालना है डाल के, डिलीवरी के जो चार्जेस हैं वो आपने डाल डूल के तो आप आराम से अपना एक सूट जो है वो यूरोज़ में कन्वर्ट करके तो बेच सकती हैं। इस काम में काफ़ी प्रॉफिट है, ये बहुत सी औरतें आजकल कर रही हैं। तो ज़्यादातर लोग आजकल डिज़ाइनर वियर्स और ये ब्रांड्स का जो एक रोला सबके दिमागों में बैठ गया हुआ है, सब लोग वही पसंद करते हैं। आपने कपड़े लाने हैं ब्रांड्स के, अगर आप सिर्फ कुर्ता ला रही हैं तो आप बाज़ार से दुपट्टा और ट्राउज़र वगैरह भी मैच करके ला सकती हैं, उसमें भी आप अपनी प्रॉफिट की गुंजाइश निकाल सकती हैं थ्री पीस सूट बना के। और सबसे इसमें ये ख्याल रखना है कि अगर सर्दियाँ अगर सर्दियाँ ख़त्म हो रही हैं तो सीज़न के एंड पे आपने सर्दियों वाले कपड़े ख़रीद लेने हैं, लेकिन उन कपड़ों को आपने गर्मियों में नहीं डिस्प्ले करना। आपने जब नेक्स्ट सर्दियाँ स्टार्ट होंगी, जब सीज़न स्टार्ट होने वाला होता है, तब आपने डिस्प्ले करना है, क्योंकि जो सीज़न आने वाला होता है या आ रहा होता है ज़्यादा लोग वही कपड़े ख़रीदते हैं। अगर आप गर्मियाँ स्टार्ट हो रही हैं और आप सर्दियों वाले कपड़े डिस्प्ले करेंगी तो वो आपके इतने नहीं बिकेंगे, वो लोग नहीं ख़रीदेंगे। गर्मियों के स्टार्ट पे जो पिछली गर्मियों के आपने सेल्स में से कपड़े लेके रखे हुए हैं वो आपने इस गर्मियों के स्टार्ट पे बेचने हैं। तो ये एक थोड़ी सी बिज़नेस स्ट्रेटजी है जो आपने अपने माइंड में बनानी है। और फिर अपने कपड़ों की जो तस्वीर हैं वो चाहे तो जिस ब्रांड के कपड़े हैं उनकी सोशल जो उनका ऑनलाइन शॉप है वहाँ से आप उनके स्क्रीनशॉट लेके डिस्प्ले कर सकती हैं, अपने कपड़ों के साथ डिस्प्ले करें। तो इस तरह आपने अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पे लगाएं, अपने अकाउंट्स पे तस्वीरें डालें, साथ अपनी जो प्राइस है वो लिखें, ऑनलाइन डिलीवरी का काम भी बताएं, तो इंशाल्लाह आपका बिज़नेस ज़रूर चलेगा। ऑनलाइन शॉप्स में इसके अलावा आप और बहुत सी चीज़ें जो हैं वो आ, आपने देखनी होती हैं, जैसे कि आप ऑनलाइन कपड़े बेच सकते हैं। आप ऑनलाइन कोई भी चीज़ अगर आप घर में जो आपकी जैसे मैंने पहले बताया कुकिंग में, स्टिचिंग में कोई भी चीज़ अगर आप बना रही हैं, स्टिचिंग आपने ख़ुद जो की है, फ्रॉक्स भी आप, कुशन्स, पर्दे, केक्स वगैरह, बिस्किट, हैंड में बेकरी का जितना भी आप सर सारा काम है, ये सारा आप ऑनलाइन शॉप्स बना सकती हैं। अगर आप बेकिंग कर रही हैं तो बेकरी आपकी ऑनलाइन हो जाएगी, अगर आपकी स्टिचिंग है तो आपकी सिलाई की ऑनलाइन शॉप है, आपकी कपड़ों की ऑनलाइन शॉप है। तो ये ऑनलाइन शॉप्स जो है ये आप घर में बैठ के आराम से बना सकते हैं, आराम से चला सकते हैं और दुकान का किराया वगैरह भी नहीं देना पड़ेगा।
इसके बाद चौथे नंबर पे आ जाते हैं arts and crafts. Arts and crafts का मतलब है फ़नून लतीफ़ा, कोई भी हुनर, कोई भी फ़न जो आपके अंदर है उसको आपने बाहर लाना है, उसको बेचना है। आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स में आ जाती है आ, हमारी पेंटिंग, स्केचिंग, गिफ्ट बास्केट्स बनाना जिसका आजकल बहुत ट्रेंड है, निटिंग जो बुनाई है आपका, क्रोशिए का काम, आपका सिलाइयों का काम, और इसके अलावा कपड़े के बैग्स वगैरह बनाना, ये सारे आपके डेकोरेशन पीसेस बनाना, ये सारा कुछ एंड आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स में आएगा। तो अगर इनमें से किसी में भी आप अच्छे हैं तो वो आप बड़ी आसानी से काम कर सकते हैं और पैसे कमा सकते हैं। इसमें मैं पहले आपको एक छोटी सी मिसाल दूंगी जो कि मैंने हाल ही में पढ़ी थी, सोचा था आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। सरगोधा की एक बच्ची है जिमल उमर, वो अब तेरह साल की है। जब वो नौ साल की थी तो उसने जो अपने शहर का, उसके पास जो वेस्ट चीज़ें थी, अखबारें वगैरह और जो चीज़ें रद्दी थी आप समझ लें, उनके उनके साथ उसने बैग्स बनाने शुरू किए, गिफ्ट बैग्स, जो कि उसने फिर उनकी पहले उसने ऑनलाइन शॉप बनाई जिसका नाम उसने ज़ी बैग्स रखा। अपने ज़ी बैग्स उसने जितना भी वेस्ट मटेरियल था उससे उसने बैग्स बनाए और फिर तकरीबन तीन से चार सालों में उस बच्ची ने चार से पाँच हज़ार डॉलर जो हैं वो कमाए। और उस बच्ची को पाकिस्तान में, अमेरिका में और सऊदी अरेबिया में बेस्ट बिजनेस किड का अवार्ड भी मिला कि इतनी छोटी उम्र में इतना अच्छा बिज़नेस उसने किया। और जस्ट उसने आइडिया लगाया कुछ नया, अपने अंदर का जो उसका टैलेंट था, उसने ना सिर्फ उसने अपनी ब्रांड बना ली, उसने इनकम भी की, उसने फेम भी हासिल किया, उसको अवार्ड्स भी मिले। तो कोशिश ये आपने करनी है कि क्या चीज़ आप अच्छी कर सकती हैं, क्या आप नया आइडिया लगा सकती हैं। अगर आप पेंटिंग में अच्छी हैं तो आप पेंटिंग्स करें, अपनी पेंटिंग्स को बनाएं, उनको डिस्प्ले करें, उनको सोशल अकाउंट्स पे, उनको लोगों को पहले कुछ लोगों को गिफ्ट्स दें, अगर उनको अच्छी लगती हैं तो वो और अपनी कॉन्टैक्ट्स को बताएंगे, किसी स्टोर पे, शॉप्स पे रखवा दें, अगर कोई ख़रीदता है तो दुकान वाले को कमीशन दे के तो अपने पैसे खड़े करें। आप स्केचिंग कर सकती हैं, पेंसिल स्केचेस काफ़ी लोग शौक़ से बनवाते हैं। आपने अक्सर देखा होगा, आप कहीं बीच वगैरह पे, प्लाइये पे जाती हैं तो वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग स्टॉल्स लगा के पेंसिल स्केचिंग कर रहे होते हैं, तो आप पेंसिल स्केचिंग कर सकते हैं। अगर कोई इंटरेस्टेड है तो वो आपसे करवा सकता है। आप गिफ्ट बास्केट्स बनवा सकते हैं। गिफ्ट बास्केट्स आजकल बहुत ट्रेंड में हैं। लोग ईदों पे, अपने फेस्टिवल्स पे, फंक्शंस पे, बर्थडेज़ पे, बच्चे की पैदाइश पे जो गिफ्ट्स देते हैं वो एक खूबसूरत सी बास्केट में डाल के उसको खूबसूरत सा सजा के उसके साथ कार्ड्स वगैरह भी आप बना सकती हैं। कार्ड्स प्यारे प्यारे कस्टमाइज्ड कार्ड्स भी बना के तो आप एक बास्केट तैयार कर सकते हैं। फिर आप उस बास्केट को लोगों को दिखाएं, अगर लोगों को पसंद आती हैं वो आपकी बास्केट ख़रीदेंगे और गिफ्ट्स देने के लिए काफ़ी अच्छा काम है और काफ़ी इसमें बहुत आइडियाज़ हैं। आइडियाज़ आप इंटरनेट से ले सकते हैं, अगर आपको शौक़ है तो आपके अंदर से भी बहुत से आइडियाज़ निकलेंगे। इसके अलावा निटिंग का काम है। निटिंग आप क्रोशिया से कर सकते हैं। क्रोशिया से आप डेकोरेशन पीसेस बना सकते हैं, आप कर्टन्स का बना सकते हैं, आप कुशन्स वगैरह इस तरह की काफ़ी चीज़ें जो हैं वो आप निटिंग से कर सकती हैं, तो वो आप बना सकती हैं। आप बैग्स बना सकती हैं, कपड़े के बैग्स। आपने कोई ब्लॉक प्रिंटिंग की है या आपने क्लॉथ पे पेंट किया है, ब्रशेस पेंट जैसे कपड़े पे किया जाता था, एप्लिक आपने किया है, तो आप उसको कपड़े के पीस को एक कुशन में तब्दील करें, उसके उसको पिलो कवर्स बनाएं, उसके आप उसका कप, कपड़े का बैग बनाएं। आजकल जैसे आलूदगी को देखते हुए ये शॉपर्स और ये प्लास्टिक बैग्स जो हैं वो कम इस्तेमाल की जाते हैं, ज़्यादा लोग पसंद करते हैं रिसाइकल्ड बैग्स और कपड़े के बैग्स, तो वो आप बड़े अच्छे बना सकती हैं अपना। अगर आप उसके ऊपर प्यारे प्यारे आर्ट्स नमूने बनाती हैं जैसे तस्वीरें वगैरह कोई भी, तो काफ़ी पसंद होंगी। और हैंडमेड जो चीज़ें हैं वो आजकल पूरी दुनिया में बहुत शौक़ से ख़रीदी जाती हैं। बल्कि यहाँ हमारे घर के साथ एक दुकान है जिसमें सिर्फ़ हैंडमेड चीज़ें मिलती हैं और वो सिंपल चीज़ें हैं जिनके ऊपर हाथ से काम हुआ हुआ है, लेसें बनाई गई हैं, कढ़ाइयाँ की हुई हैं, तो वो उनकी कीमतें बहुत ज़्यादा हैं। तो अगर आप में ये हुनर है, आप में ये टैलेंट है, तो ये आप बड़ी आसानी से कर सकते।
और सबसे आखिर पे आ जाता है आपका ब्यूटी पार्लर का काम। हमारी बहुत सी बहनों को ख़ुद बहुत अच्छा ये करना आता होता है और कुछ ने पाकिस्तान से ट्रेनिंग भी ली होती है, और लेकिन अगर कुछ नहीं, कुछ यहाँ भी बच्चियाँ सीख रही हैं। तो ये काम, ब्यूटी का काम दुनिया में एक ऐसा काम है जो जिसमें बहुत पैसा है, जिसमें बहुत ज़्यादा स्कोप है। जैसा हमारी जो ब्यूटी की जो सर्विसेज हैं और यहाँ इनकी ब्यूटी के सर्विसेज हैं, उनमें थोड़ा सा फ़र्क है। वो फ़र्क इसलिए है कि अगर हम पाकिस्तानी ख़वातीन या इंडियन ख़वातीन फ़ेशियल करवाती हैं तो हमारा मकसद होता है कि हम थोड़े से गोरे भी लगें, हम थोड़ी सी हमारी जो है वो ग्लो हमारे चेहरे पे आए। यहाँ पे लोग चूँकि इन लोगों को गोरे होने का इतना क्रेज़ नहीं है, वो ऑलरेडी हैं, तो इनका ये होता है कि हमारा फेशियल से हमारी स्किन सिर्फ नीट हो। तो हमारी जो ख़वातीन हैं वो कोशिश करती हैं कि हम किसी अपनी पाकिस्तानी बहन से फ़ेशियल करवाएं ताकि हम हम जो जिस तरह का ग्लो और जिस तरह की फेयरनेस हम चाहते हैं वो हमारे चेहरे पे आए। तो वो कोशिश करती हैं कि हम किसी पाकिस्तानी बहन से फ़ेशियल करवाएं। तो आप ब्यूटी का काम घर में शुरू कर सकते हैं अपनी पाकिस्तानी और इंडियन बहनों के लिए। इनके आईब्रोज़ की शेप जो है वो कुछ लोगों को अपने पाकिस्तानी बहनों की पसंद होती है तो वो उनसे ही बनवाती हैं। आप आईब्रोज़ का काम कर सकती हैं। आ, ये सारा ब्यूटी पार्लर का ही काम होगा, फेशियल वगैरह, आईब्रोज़ वगैरह, मैनीक्योर, पेडिक्योर और कुछ जो स्पानियोल के और या चाइनीज़ के या ब्यूटी पार्लर्स होते हैं उनमें मेल काम करते हैं, आदमी काम करते हैं और हमारी ख़वातीन पसंद नहीं करती आदमियों से कटिंग वगैरह करवाना या इस तरह के वैक्स टाइप चीज़ें करवाना, वो हमें अच्छा नहीं लगता। तो इससे हम बेहतर समझते हैं कि हम अपनी किसी पाकिस्तानी बहन से, किसी पाकिस्तानी बहन के घर में आराम से बैठ के तो साथ काम करवा सकती हैं, साथ बच्चे भी लेके जा सकते हैं। ब्यूटी पार्लर पे आप बच्चे लेके जाएंगे, बच्चे वहाँ पे भागे दौड़ेंगे, उनकी चीज़ों को छेड़ेंगे तो आप एम्बेरस होंगे, तो बेहतर है आप तो इसलिए औरतें समझती हैं कि किसी पाकिस्तानी जो ख़ातून है उसके घर से हम ये अपना ब्यूटी ट्रीटमेंट भी करवा लें, हम बच्चों को भी साथ ले जाएं, उसके अलावा गप्पें भी लग जाएँ और फिर अपनी पसंद का एक्सप्लेन करके अपनी पसंद का काम हम करवा सकते हैं। तो अगर ये आप काम करती हैं और इसकी एडवर्टाइज़मेंट भी करती हैं साथ, लोगों को पता हो कि आप ये काम घर में करती हैं, तो आपको कस्टमर्स आएंगे और इंशाल्लाह बहुत पैसा मिलेगा। और पार्टी मेकअप, जैसे हमारे पार्टी मेकअप की लुक थोड़ी सी चेंज होती है, इधर ये और तरह का बहुत ही लाइट और थोड़ा सा डार्क कम्प्लेक्शन वाला मेकअप करती हैं, हम लोग ज़रा गोरा गोरा मेकअप करना पसंद करती हैं, तो वो हम अपनी पाकिस्तानी अगर हमारी कोई एक्सपर्ट हमें को करे तो हमें वो अच्छा लगता है। तो आप ब्यूटी पार्लर का काम स्टार्ट करें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला बरकत डालेगा, वो बहुत आपका चलेगा। अगर आप में हुनर है आप कर सकती हैं।
हमारी बहुत सी ऐसी बहनें जिनकी किरात अच्छी है तो वो ऑनलाइन कुरान पढ़ा सकती हैं। उनसे आप घर से घर में बैठे हुए बहुत अच्छे तरीके से, एक तो ये सवाब भी बहुत मिलेगा। ऑनलाइन कुरान का जो काम है वो बहुत अच्छा है। इसके अलावा जो जैसे इन मुल्कों में स्पेनिश या इटालियन या फ़्रेंच और इन मुल्कों में लोगों को इंग्लिश बहुत कम आती होती है। आप पाकिस्तान से आई हैं, आपकी इंग्लिश अच्छी है, आप पढ़ा सकती हैं, आप सिखा सकती हैं, तो आप अपने चाहे पाकिस्तानी बच्चों को इंग्लिश सिखा सकती हैं। अगर कोई उर्दू सीखने में इंटरेस्टेड है तो आप बच्चों को उर्दू पढ़ा सकती हैं, सिखा सकती हैं। अगर आप स्पेनिश में अच्छी हैं तो आप अपनी पाकिस्तानी बच्चे जो कि जिनकी माओं को इतनी स्पेनिश नहीं आती, आप उन स्पेनिश बच्चों को ट्यूशन पढ़ा सकती हैं। और इसके अलावा पढ़ाने का, सिखाने का, अगर आपको सिलाई अच्छी आती होती है तो आप बच्चों को सिलाई सिखा भी सकती हैं। तो ये टीचिंग का जो शोबा है, ये जो टीचिंग का काम है, ये सबसे ज़्यादा बाइज़्ज़त है। तो इसमें आप अपने स्टूडेंट से फ़ीस चार्ज करें और अपने घर में बैठे बैठे अपने ये पैसे कमाएं। ये सारे, और इसके अलावा और भी बहुत सी ऐसी फ़ील्ड्स हैं, बहुत से ऐसे काम हैं जो कि हमारी ख़वातीन घरों में बैठ के बाइज़्ज़त तरीके से कमा सकती हैं। वीडियो लंबी हो गई है, अभी मेरी बातें ख़त्म नहीं हुई, अभी आइडियाज़ भी ख़त्म नहीं हुए। अगर इनमें से आपको कोई भी पसंद आता है और आप वो शुरू करना चाहती हैं, आप उस काम को शुरू करने के बारे में सोच रही हैं, आपको मज़ीद इन्फॉर्मेशन चाहिए, आपको प्लेटफॉर्म चाहिए, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकती हैं। मेरे इनबॉक्स में मैसेज कर सकती हैं, फेसबुक के इनबॉक्स में, इंस्टाग्राम के इनबॉक्स में। तो मैं हाज़िर हूँ मशवरा देने के लिए, आपकी हेल्प करने के लिए। तो और भी बहुत से आइडियाज़ हैं, आप अपने आइडियाज़ मुझे बताएं कि आप में क्या टैलेंट है, आप क्या करना चाहती हैं। तो आप यकीन करें, आप बग़ैर फील्ड में जाएं, आप बग़ैर घर से बाहर निकले, आप घर के अंदर रह के बहुत ज़्यादा जो है वो कमा सकती हैं, अपने हस्बैंड का हेल्पर बन सकती हैं, अपने घर के हालात बहुत अच्छे कर सकती हैं। और आजकल जैसे कि हालात ये वबा के दिनों में रहे हैं और ये हालात आइंदा भी दुनिया में, और अब मुझे लगता है कि ज़्यादातर जो काम है सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट काम वो ऑनलाइन हो जाना है, हर चीज़ ऑनलाइन हो जानी है। तो जितना आप घरों के अंदर बैठ के इंटरनेट पे ऑनलाइन अपना काम, अपना बिज़नेस स्टार्ट कर सकती हैं, वो फील्ड में जाने से भी बेहतर है। घरों में काम करना का के अखराजात भी कम है, इन्वेस्टमेंट कम है और प्रॉफिट बहुत ज़्यादा है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरे आइडियाज़ पसंद आए होंगे। अगर इनमें से कोई एक बंदा भी कोई एक आइडिया लेके भी अपना काम स्टार्ट करता है तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात है, मेरी वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। आप लोग आप लोगों के लिए ढेर सारी दुआएं, अल्लाह ताला सबके कामों में, सबके कारोबारों में बरकत डाले और मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।